Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको butterfly Sleeve top बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने ये डेढ़ मीटर क्रेप का फैब्रिक लिया हुआ है। आप इसे अपनी पसंद से किसी भी फैब्रिक में से बना सकते हैं। तो चलिए हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो इसकी खुली हुई साइड है। इस तरीके से मैंने इसे फोर लेयर में बिछाया हुआ है। और देखिए इसकी जो लंबाई मैंने रखी है वो 26 इंच की रखी है। 25 इंच तक की लंबाई हमारी बनकर रेडी होगी। अभी शोल्डर के लिए हमें साढ़े सात इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि हम इसमें बोटनेक गला बनाने वाले हैं तो शोल्डर हमें साढ़े सात इंच का ही लेना है। और आर्म होल की लंबाई के लिए भी हमें साढ़े सात इंच पर ही निशान लगाना है। साढ़े सात इंच पर निशान लगाते हुए एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेज़रमेंट लेंगे। तो आपकी चेस्ट का जो भी मेज़रमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने ग्यारह इंच पर निशान लगाया है। अभी बैक आर्म होल के लिए हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना है और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाना है और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। अभी देखिए ऊपर से एक निशान हमें चौदह इंच पर लगाना है, जहाँ से हम कमर का मेज़रमेंट लेते हैं। तो यहाँ से हमें कमर की चौड़ाई का चौथा भाग करना है और उसमें भी हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने दस इंच पर निशान लगाया है। वेस्ट का फोर्थ पार्ट करना है और दो इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। और नीचे से हमें हिप की चौड़ाई का चौथा भाग करना है और उसमें भी हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो नीचे से मैंने साढ़े ग्यारह इंच पर निशान लगाया है। हिप का फोर्थ पार्ट करके दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। अभी दोनों निशानों को मिलाते हुए हम साइड से भी लाइन ड्रॉ कर देंगे। अभी देखिए गले की चौड़ाई के लिए हमें साढ़े चार इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि हम इसमें बोटनेक गला बनाने वाले हैं। और पीछे के गले की लंबाई के लिए हमें ढाई इंच पर निशान लगाना है और आगे की गले की लंबाई के लिए हमें सिर्फ साढ़े तीन इंच पर ही निशान लगाना है, क्योंकि हम आगे की हॉल भी बनाने वाले हैं। तो आगे की गले की लंबाई हमें सिर्फ साढ़े तीन इंच की ही लेनी है और दोनों निशानों पर हमें बोटनेक शेप ड्रॉ कर देना है। अभी जहाँ पर हमारी आर्म होल वाली लाइन है वहाँ पर हमें आधा इंच पर निशान लगाते हुए एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर देनी है शोल्डर स्लोप के लिए। अभी सबसे पहले हमें बैक नेक और बैक आर्म होल से इसकी कटिंग कर देनी है। तो जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो ये देखिए मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अभी हम इसमें से एक पार्ट को निकाल लेंगे और एक पार्ट को निकालने के बाद हम इसे वापस से डबल फोल्ड कर लेंगे और डबल फोल्ड करने के बाद हमें फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर देनी है।
तो ये देखिए मैंने कटिंग कर दी है। अभी हम नीचे की तरफ की होल बनाने वाले हैं, तो उसके लिए हमें साढ़े तीन इंच पर एक और निशान बनाना है। ये देखिए इस तरीके से, और हल्का सा हमें इसमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है, ज़्यादा गहराई नहीं देनी है और इसकी कटिंग कर देनी है। अभी साथ ही हम इसके लिए पट्टी भी कट कर लेते हैं, तो उसके लिए मैंने ये एक्स्ट्रा फैब्रिक कट किया है। इसे भी हम डबल फोल्ड करते हुए इसी के नीचे रख देंगे और जो की होल हमने कट किया है बिल्कुल उसी शेप की हमें पट्टी भी कट कर लेनी है और एक एक इंच का गैप रखते हुए इस तरीके से पट्टी की कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने पट्टी की कटिंग कर ली है। अभी जो हमने की होल बनाया हुआ है उसी के ऊपर हमें पट्टी को रखना है, सीधी साइड से ही पट्टी को उल्टा रखना है और टॉप पार्ट हमें सीधा रखना है और बिल्कुल इसी राउंड शेप में हमें इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। उसके बाद पट्टी की तीनों साइड की बॉर्डर पर हम सिलाई लगा देंगे और पट्टी को उल्टी साइड पर पलट देंगे। तो देखिए मैंने पट्टी को अटैच कर लिया है। अभी बाद में उल्टी साइड से हम इसमें हैंड स्टिच कर देंगे। अभी देखिए फ्रंट वाला पार्ट हमें सीधा रखना है और उसके ऊपर बैक वाला पार्ट हम उल्टा रखेंगे और इसके शोल्डर जॉइंट कर लेंगे। दोनों ही साइड से हमें इसके शोल्डर जॉइंट कर लेने हैं। तो ये देखिए मैंने इसके शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं। अभी हम गले के ऊपर पट्टी अटैच करेंगे। तो मैंने ये कॉन्ट्रास्ट कलर की तिरछी पट्टी लंबी सी कट की हुई है। इसे हमें डबल फोल्ड करते हुए बिल्कुल सेंटर में एक छोटा सा कट लगा देना है। तो ध्यान रहे छोटा सा ही कट हमें लगाना है। उसके बाद हमारा जो बैक वाला पार्ट है उसके भी हमें बिल्कुल सेंटर में एक निशान लगा देना है। और ध्यान रहे टॉप पार्ट को हमें उल्टा ही रखना है और पट्टी को भी हम उल्टा ही रखेंगे और इस तरीके से हम सेंटर से पट्टी को अटैच करते हुए जाएंगे। तो देखिए इस तरीके से दोनों साइड से हमारी कम से कम 10 से 15 इंच तक की पट्टी एक्स्ट्रा ही बचनी चाहिए। इसी हिसाब से हमें पट्टी की लंबाई लेनी होगी ताकि बाद में हम इसे टाई अप भी कर सके और इसी तरीके से हमें पट्टी को अटैच कर लेना है। तो देखिए मैंने पट्टी को अटैच कर लिया है। अभी हम इसे सीधी साइड पर पलट देंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें इसे सीधी साइड पर पलट देना है और जैसे हम पाइपिंग बनाते हैं ना बिल्कुल उसी तरीके से हमें इसकी भी थोड़ी मोटी सी पाइपिंग बनानी है। तो देखिए पहले पट्टी की जो किनारी वाली बॉर्डर है उसे हम इस तरीके से डबल फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद दोनों साइड से हमें पट्टी को डबल फोल्ड करते जाना है और इसके ऊपर सिलाई लगाते जाना है। तो बहुत ही आसानी से पट्टी हमारी लग जाती है। उसके बाद जो हमारी बीच वाली जो पट्टी है उसे भी इस तरीके से फोल्ड करते जाएंगे और इसके ऊपर भी हम सिलाई लगाते जाएंगे। तो थोड़ी मोटी सी हमारी पाइपिंग बनकर रेडी होगी। तो देखिए इस तरीके से पट्टी बनाना मैंने आपको बहुत सारे वीडियो में बताया हुआ है, आप चाहे तो उसे चेक भी कर सकते हैं। अभी तो मैं आपको फ़िलहाल ऐसे ही बता रही हूँ, मैंने पिछले काफ़ी वीडियो में मशीन पर भी इस पट्टी को लगाना बताया हुआ है। तो इसी तरीके से हमें पट्टी को फोल्ड करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है।
तो देखिए मैंने पट्टी को अटैच कर लिया है फोल्ड करते हुए और देख सकते हैं इसे हम इस तरीके से सेंटर में टाई अप कर लेंगे। तो पट्टी हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। अभी हम इसके आर्म होल के ऊपर भी तिरछी पट्टी अटैच करेंगे। तो मैंने तिरछी पट्टी कट की हुई है, इसे सीधी साइड से ही आर्म होल के ऊपर रखते हुए इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है और पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए उल्टी साइड पर पलट देना है। और इसी तरीके से दूसरी साइड के आर्म होल के ऊपर भी हम तिरछी पट्टी अटैच कर लेंगे और इसे डबल फोल्ड करते हुए उल्टी साइड पर पलट देंगे। तो दोनों आर्म होल के ऊपर हमें पट्टी अटैच कर लेनी है। तो देखिए मैंने तिरछी पट्टी अटैच कर ली है दोनों साइड के आर्म होल के ऊपर। अभी हम इसमें स्लीव लगाने वाले हैं, तो उससे पहले हमें एक लाइन ड्रॉ करनी होगी। तो पहले किनारे वाली साइड से हमें दो इंच छोड़ देना है क्योंकि ये हमारा फिटिंग में चला जाएगा, इसलिए हमें दोनों साइड से दो इंच छोड़ते हुए इस तरीके से निशान लगा देना है। उसके बाद ऊपर से हमें दो या फिर तीन इंच छोड़ते हुए इस तरीके से निशान लगा देना है। दोनों ही साइड से दो या फिर तीन इंच छोड़ते हुए आपको निशान लगाना है, या फिर आप जहाँ तक भी स्लीव लगाना चाहते हैं वहाँ तक भी आप निशान लगा सकते हैं और इस तरीके से राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। अभी हम इसका मेज़रमेंट भी ले लेंगे ताकि हमें स्लीव की कटिंग करने में आसानी हो। तो जहाँ तक भी आपको स्लीव लगानी है वहीं तक आपको ये लाइन ड्रॉ करनी होगी। अभी देखिए जो हमने लाइन ड्रॉ की है उसका हमें मेज़रमेंट ले लेना होगा। तो देखिए मेरा ये बाईस इंच का मेज़रमेंट आया है, आपका कम या ज़्यादा भी हो सकता है। और इसी तरीके से हमें स्लीव की कटिंग करनी होगी। अभी ऐसे ही हमें दूसरी साइड पर भी निशान लगा लेने हैं, दो इंच छोड़ते हुए और ऊपर से तीन इंच छोड़ते हुए और इस तरीके से राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। और इसका भी हमें मेज़रमेंट ले लेना है ताकि दोनों ही स्लीव हमारी बराबर से बैठ सके। तो यहाँ पर भी बाईस इंच का ही मेज़रमेंट होना चाहिए, अगर कम ज़्यादा होता है तो आप ये लाइन थोड़ी सी ऊपर नीचे भी ड्रॉ कर सकते हैं। अभी देखिए स्लीव की कटिंग करने के लिए मैंने ये फैब्रिक के दो पीसेस कट किए हुए हैं जो कि एक्स्ट्रा बचे हुए थे। अभी इसे हम इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे तो ये फोर लेयर हो जाएंगे। जो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो इसकी खुली हुई साइड है। इसी तरीके से फैब्रिक को हमें फोर फोल्ड करके बिछाना है क्योंकि हम दोनों ही स्लीव साथ में ही कट करने वाले हैं। अभी देखिए जो हमारा बाईस इंच का मेज़रमेंट आया था उसका हमें आधा लेना है। तो बाईस का जो आधा होता है वो ग्यारह इंच होता है। तो इस तरीके से इंची टेप को फोल्ड करेंगे तो भी आपको पता चल जाएगा। अभी जहाँ पर भी हमारा ग्यारह इंच का मेज़रमेंट आता है वहाँ पर हमें इस तरीके से इंची टेप को रखना है और दोनों साइड पर हमें निशान लगा देना है। तो ध्यान रहे जहाँ पर भी हमारा ग्यारह इंच होता है वहीं पर हमें इंची टेप को रखते हुए इस तरीके से दोनों साइड पर हमें निशान लगा देना है। उसके बाद देखिए जो अपनी वाली साइड है वहाँ पर हम मेज़र कर लेंगे तो ऊपर से कितना आ रहा है, तो ये मेरा साढ़े सात का मेज़रमेंट आया है। तो दूसरी साइड पर भी हमें साढ़े सात इंच पर ही निशान लगा देना है।
और इस तरीके से साढ़े सात इंच पर निशान लगाते हुए राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से। अभी हम स्लीव की लंबाई के लिए निशान लगाएंगे। तो देखिए आप चाहे तो छोटी स्लीव भी इसमें रख सकते हैं, यानी कि तीन से चार इंच तक की, लेकिन मैं थोड़ी सी बड़ी ही स्लीव रख रही हूँ, इसलिए मैंने छः इंच पर निशान लगाया है। जैसे कि आपने थंबनेल पर देखा है छोटी स्लीव है, तो आप तीन से चार इंच तक की भी फ्रीली ये कट कर सकते हैं, लेकिन मैंने थोड़ी सी बड़ी ही कट की है, मैंने छः इंच की कट की है। तो लंबाई के लिए हमें इस तरीके से छः इंच पर निशान लगाना है और राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। ऊपर से जितना भी मेजरमेंट आता है उस हिसाब से हमें लाइन ड्रॉ करते हुए इसकी कटिंग कर लेनी है। तो ये हमारी दोनों ही स्लीव के लिए फ्रिल कट हो चुकी है। अभी इसके बिल्कुल सेंटर में भी हमें एक छोटा सा कट लगा देना है ताकि हमें स्लीव को अटैच करने में कोई भी परेशानी ना हो। इस तरीके से हमारी फ्रिल कट हो चुकी है, आप देख सकते हैं। इसके नीचे हम बॉर्डर भी लगाएंगे। अभी देखिए सबसे पहले ये जो फ्रिल है इसकी जो किनारे वाली बॉर्डर है उसे हमें डबल फोल्ड करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है दोनों ही साइड से। दोनों ही फ्रिल की किनारे वाली बॉर्डर को हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद हम इसे अटैच करेंगे जो हमने लाइन ड्रॉ की है उसी के ऊपर। तो ध्यान रहे सेंटर से ही हमें इस फ्रिल को अटैच कर लेना है। तो जहाँ तक हमने लाइन ड्रॉ की है वहीं तक हमें फ्रिल को इस तरीके से उल्टा रखना है। टॉप पार्ट को सीधा ही रखेंगे और फ्रिल को उल्टा रखेंगे। अभी मैंने किनारे वाली बॉर्डर इसकी फोल्ड नहीं की है, फोल्ड करेंगे तो ये प्रॉपर तरीके से आ जाएगी। बाद में ही मैं इसे फोल्ड करूँगी, मैं आपको बता रही हूँ सिर्फ। तो किनारे वाली बॉर्डर को फोल्ड करने के बाद ही आप ये फ्रिल अटैच कीजिएगा। इसी तरीके से दूसरी साइड पर भी जो हमने लाइन ड्रॉ की है उसके ऊपर फ्रिल को हमें उल्टा रखना है और सेंटर से ही हम फ्रिल को अटैच करेंगे तो फ्रिल हमारी प्रॉपर तरीके से बैठ जाएगी। तो देखिए मैंने फ्रिल को अटैच कर लिया है। ये देखिए एकदम परफेक्ट तरीके से स्लीव हमारी बैठ चुकी है। दूसरी साइड पर भी मैंने फ्रिल को अटैच कर लिया है। अभी हम फ्रिल की किनारे वाली बॉर्डर पर भी तिरछी पट्टी अटैच करेंगे। तो वही पट्टी मैंने इसमें कट की है जो हमने गले पर लगाई थी, बिल्कुल उसी तरीके से हम फ्रिल के ऊपर भी पट्टी को अटैच करेंगे। जैसे हमने गले पर पट्टी अटैच की है बिल्कुल वैसे भी पट्टी आप अटैच कर सकते हैं, या फिर पतली सी आप पाइपिंग बनाते हुए भी पट्टी को अटैच कर सकते हैं स्लीव की किनारे वाली बॉर्डर पर। तो जैसे मैंने गले पर पट्टी अटैच की है वैसे ही मैं स्लीव के ऊपर भी इसी पट्टी को अटैच कर लूँगी। तो देखिए मैंने स्लीव के ऊपर भी पट्टी को अटैच कर लिया है। दोनों ही फ्रिल के ऊपर मैंने पट्टी को अटैच कर लिया है। अभी हमें टॉप पार्ट को उल्टा कर लेना है और ध्यान रहे जो हमने फ्रिल अटैच की है वो हमारी फिटिंग में नहीं आनी चाहिए और साइड से हमें दो या फिर डेढ़ इंच का गैप रखते हुए इसकी फिटिंग कर लेनी है। दोनों ही साइड से हमें दो या फिर डेढ़ इंच का गैप रखते हुए इसकी फिटिंग कर लेनी है। उसके बाद जो नीचे की बॉर्डर है उसे हमें सिंपली डबल फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है।
तो देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है दोनों ही साइड से और नीचे की जो बॉर्डर है उसे भी मैंने फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। अभी ये जो हमने बेल्ट अटैच किया हुआ है उसे हम इस तरीके से टाई अप कर लेंगे और इसी के साथ ही हमारा बटरफ्लाई स्लीव टॉप बनकर रेडी हो चुका है और यह है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और आपको ये वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much friends.